जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA। अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी आपके जहन में सबसे बड़ा प्रश्न क्या रहा है, तो अधिकांश लोगों का उत्तर होगा कि भैया आखिर ये कोरोना कब खत्म होगा। जी हां, आज अजमेर ही नहीं, देश ही नहीं, बल्कि दुनिया के अधिकांश लोगों का यही पूछना है कि आखिर कब सब पहले जैसा होगा और कब ये कोरोना हमें मुक्त करेगा। तो चलिए आज आपको आपके इसी सवाल का जवाब दे देते हैं। जी हां, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO ने इसका जवाब दे दिया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अनुमान लगाया है कि यह महामारी उतनी भी लंबी नहीं चलेगी जितनी कि कभी स्पेनिश फ्लू चली थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने शुक्रवार को कहा कि आशा है कि दो साल से कम वक्त में कोरोना वायरस धरती से खत्म हो जाएगा। कोविड नाइनटीन स्पेनिश फ्लू से कम वक्त में समाप्त हो जाएगा। WHO प्रमुख टेड्रोस अधानोम घेब्रेसस ने शुक्रवार को जेनेवा स्थित संगठन के मुख्यालय में पत्रकारों से बातचीत में कहा, हम उम्मीद करते हैं कि दो साल से कम वक्त में कोरोना महामारी धरती से खत्म हो जाएगी। उन्होंने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि 1918 में फैली महामारी से कम वक्त में कोरोना खत्म हो जाना चाहिए। साथ ही टेड्रोस ने इसके लिए दुनिया भर के देशों से एकजुट होने और एक सर्वमान्य वैक्सीन बनाने में सफलता मिलने की जरूरत पर भी बल दिया है। WHO प्रमुख टेड्रोस का यह बयान ऐसे समय आया है जब पूरी दुनिया में कोरोना के मरीज निरंतर बढ़ते जा रहे हैं और पूरी दुनिया इससे त्रस्त है। कई नामी हस्तियां कोविड नाइनटीन के कारण दुनिया छोड़ चुकी है। पूरी दुनिया में 170 कोरोना वायरस की दवाओं पर ट्रायल चल रहा है और करीब 20 दवाएं तीसरे फेज में हैं, पर अभी तक कोरोना की कोई स्वीकृत वैक्सीन नहीं बन पाई है और ना ही अब तक WHO ने कोरोना वैक्सीन की बनने की समय सीमा से संबंधित कोई जिक्र किया है। लेकिन अब WHO चीफ ने यह कहा है, अब हमारे पास पहले की तुलना में ज्यादा तकनीक है और ज्ञान है, इसलिए हम महामारी से जल्द निपट सकते हैं। आपको बता दें कि स्पेनिश फ्लू एक ऐसी बीमारी थी जिसे आधुनिक इतिहास में सबसे घातक महामारी बताया जाता है। दुनिया भर में इस महामारी से करीब पांच करोड़ लोगों की मौत हुई थी। खैर, WHO प्रमुख के इस बयान का क्या अर्थ निकलेगा ये अभी देखना बाकी है, क्योंकि बीते कुछ समय से WHO कोरोना पर अपने कई बड़े बयानों से पलट चुका है। पर आशा है कि इस बार दुनिया की इस सबसे बड़ी स्वास्थ्य संस्था का दावा सटीक निकलेगा और जल्द ही दुनिया इस महामारी से निजात पा लेगी।